तो दोस्तों यहाँ पर आप photoshop में देख सकते हो हमने लिख के रखा है टाइप kaise kare. जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको photoshop में बताएंगे कि टाइप kaise kare, टाइपिंग kaise kare, यानी कि आप photoshop में लिख कैसे सकते हैं, किसी भी जगह पे कोई भी पेज हो, किसी भी इमेज में कैसे आप लिख सकते हैं बड़े ही आसानी से। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देख सकते हो हमारे पास photoshop ओपन है। तो इस टाइप के किसी भी photoshop में आप बड़े ही आसानी से टाइपिंग करना जान सकते हो कि कैसे हम किसी भी photoshop में या कोई भी photoshop हो उसमें हम टाइपिंग कैसे कर सकते हैं, टाइप कैसे कर सकते हैं, लिख कैसे सकते हैं photoshop में। दोस्तों किसी भी जगह पे लिखने के लिए आपको एक पेज लेना पड़ता है, ठीक है। सबसे पहले फाइल में जाके यहाँ से न्यू में क्लिक करेंगे, यहाँ से आपके पास पेज का ऑप्शन मिलेगा। तो प्रीसेट साइज में जाएंगे, यहाँ पे कोई भी साइज आपको जो भी लगे वहाँ पे देख के आप यहाँ पे साइज को ले सकते हो। अभी यहाँ पर हम एक साइज ले लेते हैं एग्जाम्पल में आपको समझाने के लिए। रेजुलेशन आप यहाँ से बढ़ा लें, तो रेजुलेशन जितना बढ़ा के रखेंगे उतना ज़्यादा पिक्सल्स आपको दिखेंगे, यानी कि आपका क्वालिटी उतना ही अच्छा होगा इमेज का। ये चीज़ें हमने आपको बोनस में बता दिया। चलिए ओके करते हैं। यहाँ पर हमने एक पेज ले लिया है, ठीक है। और किसी भी काम को करने के लिए photoshop में लेयर की ज़रूरत पड़ती है। तो लेयर का खेल अगर आप photoshop में समझ जाते हैं तो आपको photoshop में मास्टर बनने से कोई नहीं रोक सकेगा, खुद आप मास्टर बन जाएंगे। सिंपली आपको विंडो में जाएंगे, यहाँ से आपको लेयर को ओपन कर लेना है। यहाँ पे हमारा लेयर ओपन है। अब यहाँ पे बैकग्राउंड में व्हाइट कलर है। और अब आपको बताते हैं कि इसमें हम टाइप यानी कि लिख कैसे सकते हैं, टाइप कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टूल्स बार दिखेंगे। अगर आपको photoshop में टूल्स बार किसी भी कारण से नहीं दिख रहा है या हाइड हो गया है तो सिंपली आपको विंडो में जाना है और यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलेगा टूल्स का। तो यहाँ पर आपको टूल्स का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे हमारा टिक है इसीलिए यहाँ पे ये शो हो रहा है। अगर इसको हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ से हाइड हो जाएगा। विंडो में जाएंगे, यहाँ से टूल्स बार में क्लिक करेंगे टूल्स में, तो यहाँ आपका टूल्स दिखाई देने लगेगा। चलिए ये भी हमने आपको एक बोनस पॉइंट बता दिया जो कि आपको इसी क्रम में आपको पता चल गया, ठीक है। चलिए अब आपको यहाँ पे टूल्स बार में नीचे में आपको दिख रहा है, यहाँ पे टी का ऑप्शन मिलेगा, तो इसको हम टेक्स्ट टूल कहते हैं, ठीक है। अब इसमें भी कई प्रकार के यहाँ पे आपको टेक्स्ट टूल के अंदर मिलेगा, जैसे टेक्स्ट टूल हो गया यहाँ पे ऑटोमेटिक, ये नॉर्मली हो गया हॉरिजॉन्टल, और उसके बाद यहाँ पे वर्टिकल है, और यहाँ पे यहाँ पे लिखा है horizontal mask tool, type mask tool और वर्टिकल टाइप मास्क टूल। तो यहाँ पे चार तरीका का टाइप आती है यहाँ पे है। तो हम अभी चारों टाइप्स के बताते हैं कि कैसे आप टाइप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना है, आ, सबसे पहले टाइप टूल में जाएंगे, टेक्स्ट टूल में, और हॉरिजॉन्टल टाइप टूल को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम अभी हम क्लिक करते हैं और क्लिक करके अभी हम कुछ लिखना चाहेंगे तो यहाँ पे लिखना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन अभी हम इसको हिंदी में लिखते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे अंग्रेजी में तो लिख ही सकते हो, ये photoshop में रहता है। हिंदी में यहाँ पर मैं एक हिंदी फॉन्ट ले लेता हूँ, ठीक है। हिंदी फॉन्ट ले लिया और उसके बाद यहाँ पर अभी मैं इस फॉन्ट को बड़ा करने के लिए बताता हूँ। इस पर यहाँ पे बड़ा कर सकते हो, इस प्रकार से आप यहाँ पे नंबर को यहाँ पे आप इसको बड़ा कर सकते हो, ठीक है। और इससे भी ज़्यादा आपको बड़ा करना हो जहाँ पे आपको बहत्तर नंबर ही मिलेगा यहाँ पे ऑटोमेटिक। यहाँ पे अगर आप इसको बढ़ाना चाहते हो, जैसे हंड्रेड करना चाहते हो तो यहाँ पे हंड्रेड आप लिख सकते हो, ठीक है। और लिखने के बाद कुछ इस टाइप से आप यहाँ पे जो है हंड्रेड नंबर यहाँ पे बड़ा हो चुका है।
और उसके बाद यहाँ से अब मैं बताता हूँ क्या करना है। अब इसको लिखना आप शुरू कर सकते हैं, टाइप kaise kare, टाइप kaise kare. उसके बाद यहाँ से इसको और बड़ा करना चाहते हो तो कंट्रोल टी कर देना है आपको, और यहाँ पे मूव टूल को सिलेक्ट करके और उसके बाद कंट्रोल टी करके इस प्रकार से आप शिफ्ट को प्रेस करके इस प्रकार से बड़ा कर सकते हो। तो, तो अभी हम आपको बड़े ही आसानी से बताने की कोशिश किया कि आप फोटोशॉप में बड़े ही आसानी से टाइप कैसे कर सकते हो, टाइप करने के क्या तरीका है, कैसे हम फोटोशॉप में टाइप कर सकते हैं, लिख कैसे सकते हैं, इसके बारे में हमने आपको बताया। तो दोस्तों आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि इसी टाइप के कंटेंट्स आपको बहुत ही आसानी से स्टेप में समझाने की मैं कोशिश करूं। तो अभी के वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलता हूं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
To change your.